लालची ब्राह्मण। विजयनगर के ब्राह्मण बड़े ही लालची थे। वे राजा की उदारता का अनुचित लाभ उठाकर हमेशा किसी न किसी बहाने से राजा से धन ऐंठा करते थे। एक दिन राजा ने उनसे पूछा, मरते समय मेरी मां ने आम खाने की इच्छा व्यक्त की थी, जो उस समय पूरी न हो सकी। क्या अब कुछ ऐसा हो सकता है जिससे उनकी आत्मा को शांति मिले? महाराज, यदि आप 108 ब्राह्मणों को सोने का एक एक आम भेंट करें तो आपकी मां की आत्मा को अवश्य शांति मिलेगी। ब्राह्मणों को दिया दान मृत आत्मा तक अपने आप पहुंच जाता है। सभी ने एक स्वर में कहा तो राजा ने सोने के 108 आम दान कर दिए। उन आमों को पाकर ब्राह्मणों की तो मौज हो गई, लेकिन तेनालीराम को ब्राह्मणों के इस लालच पर क्रोध आया। वो उन्हें सबक सिखाने की ताक में रहने लगा। जब तेनालीराम की मां की मृत्यु हुई तो उसने भी एक महीने बाद ब्राह्मणों को अपने यहां बुलाया। वो अपनी मां की आत्मा की शांति के लिए कुछ करना चाहता था। खाने पीने और बढ़िया माल की चाह में 108 ब्राह्मण वहां पहुंच गए। जब सब अपने आसनों पर बैठ गए तो तेनालीराम ने दरवाजे बंद कर अपने नौकरों से कहा, जाओ लोहे की गर्म सलाखें लेकर आओ और इन ब्राह्मणों के शरीर पर दागो। नौकरों ने ब्राह्मणों को पकड़ जबरदस्ती सबके लोहे की सलाखें दाग दी। राजा को पता चला तो राजा आयोग क्रोध में बोले, ये क्या हरकत है तेनालीराम? तेनालीराम ने भोलेपन से उत्तर दिया, महाराज, मेरी मां जोड़ों के दर्द से परेशान थी। मरते समय उनकी इच्छा थी कि उनका शरीर गर्म लोहे की सलाखों से दागे जाए। उस समय उनकी इच्छा पूरी न हो सकी, सो ब्राह्मणों के शरीर दगवाने से स्वर्ग में मेरी मां की आत्मा को शांति मिल सकेगी। राजा ये सब सुनकर हंस पड़े। ब्राह्मणों के सिर शर्म से झुक गए।